जैसे जैसे आपकी ब्लेसिंग बढ़ेगी मैं देखिए बलेसिंग मैं आपको explain करना चाहता हूँ कि BLESSING IS NOTHING BUT PROTECTION जितना ज्यादा PROTECTION उतनी ज्यादा BLESSING सारा खेल PROTECTION का है मित्रुआ आपको हम 10 करोड दे दे और दो ठो डांकू आपके पीछे लगाते हैं जाके लूट के लिया हो ये शुमसी ने पूरा एक दिर्श्टांद कहा एक हादमी यरुश्णम से यरियो जा रहा था Do you know what was he carrying? He was carrying a blessing Being in Jerusalem in itself is a blessed thing यरुश्णम में होना ही आशीश का कऱन था यरुष्लम तो आशिशित जगा थी और अब वो यरुष्लम छोड़ करके यर्यो जा रहा है बगैर सुरक्षा के अकेले तनहा ना कोई हत्यार ना कोई इल्म ना कोई ज्ञान ना रस्ते का पता आप ऐसे रस्ते से जा रहे हो जहाँ डाकू है आप क्या पेक्षा कर रहे हो डाकू से कि आपके लिए रेड कार्पेट भी खाएगे आईए भाया खीर बनी है खीर खा करके जाएए यरुष्लम से आप आ रहे है यर्यो जा रहे है हम लोग डाकू लोग है बिना खीर खीलाई जाने नहीं देंगे हमारे हाँ जो आता है खीर के लिए आपकी खीर में थ्वासा किसमीज भी डाल देंगे आप समझ नहीं रहे हैं मैं किसकी बात कर रहा हूँ मैं आप लोग की बात कर रहा हूँ अपनी बात कर रहा हूँ इस संसार में इस पवित्र वचन को ले करके इस पवित्रात्मा को लेके बगैर सुरक्षा आप चले जा रहें और कहरें Blessing, Blessing वो Blessing ना उतने ही दूर तक थी जहां कट दाकू नहीं मिले उसके बाद उनकी Blessing जानते क्या गड़े में थी इतना बड़ा लिखा हुआ है ये स्वर्गी खजाना आप इस मिट्टी के बरतन में लेके चल रहे है और कभी यहां लड़ा दे रहे हैं कभी वहां लड़ा दे रहे हैं कितनी दिर रहेगा वो मिट्टी का बरतन वो तांबी और लोहे का नहीं है मित्रो आपका ये बदन, आपका ये शरीर आपकी ये आत्मा इतनी नाजुक है आपको सुरक्षा की जरुवात है मेरी बात सुनिया तब परमेश्वन ने नू और उसके पुत्रों को आशीश दी जानते हो आशीश क्या थी सुरक्षा की आशीश थी बाकी तो होई रहा था वहां पे बाकी तो वह पैदा करें ले रहे थे पुरी दुनिया तो उनके सामने थी सुरक्षा की जरुवाती जैसा मैंने कहा वो हूस्टन हूस्टन जहाँ अभी जो तुफान आया आपने हूस्टन देखा नहीं है आपकी आँख न बाहर आ जाएगी हूस्टन देखकर के अरे क्या महान अगर है क्या बिल्डिंग है उनकी मैं पहली बार गया तो हमको तो लगा चक्कर आ जाएगा मेरे और वो हूस्टन ऐसा बरबाद हुआ है आप यकिन नहीं कीजिएगा मैं फोटो देख रहा है अरे ये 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 रोड अपनी एक चो रोड पर बढ़ा उनको नाज है वो नमबर टेन है वो रोड वो पुरे अमेरिका में इधर से उधर जाती है एक लाइट नहीं मिलेगी सरसरा करके आप एक कोने से दूसरे कोने चलेएगा वो लग राचा की तलाब बना हुआ हुआ वो टेन बरबाद हो गया उनका मित्रो आपकी आशीश का कोई मतलब नहीं है अगर उसके साथ सुरक्षा नहीं जुड़ी है दस करोर रखी अपने घर में बिना ताला लगा करके एक सेकेंड लगेगा उसको गाइभ होने में यू डीड प्रोटेक्शन दैट इस वाट यूर ब्लेसिंग इस एन आस गाट तो प्रोटेक्ट चू आप द्वा कीजिए कि आपको क्या दूआ कुसर करना सिखाया पहले उसकी तारीफ क्या फिर आज दिन बर की रोटी आज हमें दे फिर तुरंद कहा हमें परिक्षा में ना पढ़ने जे बलकि हमको प्रोटेक्शन चाहिए वो रोटी नहीं खा पाएंगे लोग छीन के ले जाएंगे वो रोटी बरबाब हो जाएगी उसमें किड़े पर जाएंगे बैक्टिरिया हो जाएगा सर जाएगा I need your protection हमें तेरी सुरक्षा की जरुवत है हाज सबको blessing चाहिए सुरक्षा किसी को नहीं चाहिए आई हम सुरक्षा के बाद बारे बात करना चाहते है इफीसियो की पत्री उसका चौथा अध्याए इस फीसियो की पत्री सुरक्षा देखिए मेरी बात ध्यान दे सुरिएगा Until you are protected by the blood of Jesus Christ आपकी किसी blessing का यह परमेश्वार का वचन आपको सुरक्षा दे रहा है इफीसियो की पत्री उसका चौथा अध्याए और उसकी दस्वी आयच से मैं पढ़ना चाहता हूँ निदान प्रभू में और उसकी शक्ती के प्रभाव में बलवन बनो परमेश्वर के सारे हत्यार बांद लो कि तुम शैतान की युक्तियों के सामने खड़े रह सको क्योंकि हमारा ये मल्यूत लहू और मान से नहीं परंतू ए भाई इस सब बात कहां से आगए लड़ना लड़नी की बात कहां से आगए जी क्योंकि आपकी जो दौलत है ना आपका जो उधार है मैं उधार की बात कर रहा हूँ उस दौलत की मैं बात कर रहा हूँ जो और रुपए पैसे से नहीं खरी दिया सकती जो कहीं से हासिल नहीं की जा सकती उसके लिए उसने उधार दे दिया है now you have to protect it आपको सुरक्षित करना पड़ेगा आपको सुरक्षा प्रदान करना पड़ेगा क्योंकि हमारा यह मल्यूत लहू और मान से नहीं परन्तु प्रदानों से और अधिकारियों से और इस संसार के अंधकार के हाक्मों से और उस दुष्टा की आत्मिक सिनाव से है जो आकाश में इसलिए किस के हतियार परमेश्वर के हतियार बानगए आप अपने हतियार की बात मत कीजिए अपने शस्त की बात मत कीजिए अपनी ताकत की बात मत कीजिए अपने ग्यान की बात मत कीजिए you need the weapon of God परमिश्वर के जो हत्यार है क्यों? because you need protection because he has already blessed you तब परमिश्वर ने नू और उसके पुत्रों को आशीश दी लेकिन वो आशीश किसी काम लाइक नहीं थी मैं अभी पहुंच रहा हूँ घबरा ये नहीं या वो आशीश किसी काम लाइक नहीं थी until God would have protected them और वो आशीश protection की आशीश थी अभी ध्यान से सुनते रहिएगा मेरी बात सुरक्षा की आशीश थी उनको चांद तारा नहीं दे दिया उनको सोना रूपिया नहीं हम लोग कुछ लगता ना खली पैसे की आशीश जो है आशीश होती नहीं मित्रो सुरक्षा की आशीश जो है वो सबसे बड़ी आशीश है चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो हर एक को सुरक्षा चाहिए ये तोड़ी गरीब है तो इनको सुरक्षा नहीं चाहिए कहीं से काट दो, कहीं से मार दो मित्रू, आपका जो शत्रू है न, वो आपके कितने रिच और कितने पूर है, इससे उसको कोई ले ना देना नहीं, वो जानता है कि ये एक आत्मा है, और प्रभू इसकी आत्मा को बचाना चाहता है और इसकी आत्मा को हमको बर्बाद करना आपका जो आपकी जो लड़ाई आपका जो मल्यूद है वो लहू और मान से नहीं है हम लोग दुनिया के चक्करें पड़े हुए इसको प्रोटेक्ट करें अरे प्रोटेक्शन अगर चाहिए तो खुदाओं दिये सुमसी के लहू से चाहिए आपको उसका लहू आपको सब पापों से शुद्ध करेगा आपको हीलिंग देगा प्रेस दे लोट तालिया बजा के प्रभू का धन्यवाद कीजिए कि प्रभू का लहू आज भी हमारे लिए हमें सुरक्षा प्रदान करता है इसलिए परमिश्वर के सारे हत्यार बांग लो कि तुम बुरे दिनों में सामना कर सको और सब कुछ पूरा करके स्थिर रह सको सो प्रोटेक्शन देखिए सत्य से अपनी कमर धार्मिक्ता की जिलं पाओं में मेल के सुसमाचार की तैयारी की जूदे लुकेट दा प्रोटेक्शन मतलब एक एक अंग का प्रोटेक्शन वो दे रहा है कहां है डू यू नो सत्य से अपनी कमर कसके धार्मिक्ता की जिलं पहने कभी जिलं पहने ही नहीं आपको तो पता भी नहीं है कि जिलं है कि अगर रख दिया जाए तो इसमें जिलं क्या है आपको तो पता ही नहीं यू नीड तो गेट फेमिलियर विद दा वेपन अफ गाड या आपको मालू मोना चाहिए कि हतियार के साथ आपकी फेमिलियरिटी होनी चाहिए आपकी जान पैचान होनी चाहिए तो मालू हुआ कि नाल अपने ही तरफ लगकर दबा दिया बाड़ से फट गए उसी के अरे तो मालू में नहीं थे कि नाल इधर से है अरे ऐसे ऐसे हतियार होते मित्रो जब तक प्रैक्टिस नहीं होगी यह जो आर्मी वाले होते यह प्रैक्टिस करते रहते और परमेश्वर की आर्मी हतियार रखे हुए है शस्त्र है परमेश्वर के हतियार है ना कभी बांदे है ना कभी देखे है ना कभी जाने है, ना कभी उससे वाबस्ता हुए है, ना कभी उससे जुड़े है, और आशीश दे दीजे, क्या आशीश दे, लुट तो जाओगे, क्या रखे तुमको ये रुष्टे में, क्या भेजे यरियों में, बीचे ही में जाकर क्या अद्मुए हो जाओगे, और आज बहुत से मसीह, अग्मुए, आज मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूँ, ask God to protect you उसने अपनी आशिशे दे दी है, उसने अपना उधार दे दिया वो दोबारा कुरूस पर चड़ करके मरने वाला नहीं है वो जी उठा है, हमारे और आपके वास्ते उसका लहु बहाया जा चुका है इस टाइम फॉर अस टू बी प्रोटेक्टेड बाइ दे बलड अफ जीजस ट्राइब ये वक्त है कि हम ये शुमसी के लहु के द्वारा अपने आपको पुरी तरे के सुस्रक्षित कर ले प्रभू हमें तेरी सुरक्षा चाहिए सत्य से अपनी कमर, धार मिक्ता की जिलम और पाओं में मेल के सुसमचार की तयारी के जुते पहन को और उन सब के साथ विश्वास की ढाल लेकर स्थिर रहो जिससे तुम उस दुष्ट के सब जलते वितीरों को मुझा सको और उधार कटो और आत्मा की तल्वार जो परमिश्वार देखिया लुक अट पैसेज एक के बाद एक कोई चीज बाकी नहीं पहले अपने आपको सुरक्षित करो और फिर आत्मा की तल्वार लेकर लड़ने के लिए तैयर हो जो फर्स्ट प्रोटेक्ट योर्सेल्फ और अटेन अटेक पहले अपने को सुरक्षित कीजिए और बाइबल क्या कहती है मनुष्य सारे जगत को प्राप्ट करे और अपने जान का जोकिम उठाए तो उसे क्या फाइदा होगा आप जोकिम मत उठाईए मित्रोट आपका प्रोटेक्शन ही सब कुछ है एक अमीर आदमी के घर में बहुत सा नाज हुआ बाइबल की मैं बात कर रहा हूँ उसे कहा मैं बखारे तोड़के बड़ी बनाओंगा और अपने मन से कहूँगा अपने दिल से कहूँगा अपनी जान से कहूँगा खा पी तेरे पास हमेशा के लिए है आवाज आई अगर आज रात को तेरा प्राड उठा लिया जाए अगर तेरी प्रोटेक्शन खतम कर दी जाए अगर तेरी सुरक्षा खतम करे मसीयो, you need the word of God you need the weapon of God आपको परमेश्वर के हत्यार चाहिए चाहिए आपकी कोई आशीश काम नहीं करेगी आज मिलेगी आशीश, कल वो खतम हो जाएगी क्योंकि आपका शत्रू आपको बर्बाद करने पर उतार हुआ आपका ये प्रभू आशीश तो हमको आपने देही दी है आप सुरक्षा हमको दी दीजे और सुरक्षा जितनी मजबूत होगी आप उतने आनंदित और मगन होंगे उतना एंजॉई करेंगे क्योंकि सुरक्षा घरों में हम लोग गाड रखते हैं आप चैन से सोते हैं क्योंकि आपको मालूम है कि आपकी सुरक्षा है वो हटा लिया जाए, रात बर आप करवट बदलते रहेंगे ताकते जाकते रहेंगे कोई आतो नहीं रहा अगर आपको कुछ चाहिए यू नीड दे प्रोटेक्शन अफ गौड अभी मैं आगे चल रहा हूँ आप मेरे साथ बने रहेगा उधार का टोप आत्मा की तलवार जो परमेश्वर का वचन है ले लो और हर समय और हर प्रकार से आत्मा में प्रार्तना और बिंती करते रहो और इसलिए जाकते रहो कि सब पवित्र लोगों के लिए लगतार बिंती किया करो वापस आई आप उत्पत्री की पुस्तक पे बीस्वापद नवाध्याय बीस्वापद मैं अपने विशे से नहीं अटा हूँ आप घब रही है नहीं मैंने सिर्फ आपको अभी तक इस बारे में आश्वस्त किया है कि बगार प्रोटेक्शन आपको शण भरने लगेगा बरबाद होने में शापित होने में तो नू बाबा ने दाक की बारी लगाई मतवाले हो गए नंगे हो गए और कुछ ऐसा लगता है कि बहुत से नियम काईदे कानून अभी तक नहीं दिये गए थे दस्वा हुकुम अभी तक इंप्लिमेंट नहीं हुआ था वो निर्गमन बीस में हुआ था और अभी दुनिया बनी थी नौा हैस जस्ट कम आउट अफ दा आर्क परमेश्वर के बहुत से नियम काईदे कानून नहीं थे केवल एक ही दो हमको दिखाई दिया प्राण ना लेना प्राण के साथ मास मत खाना प्राण लोगे तो तुभारा प्राण भी मनुश्वर लाया जाएगा एक ही दो अभी बाते परमेश्वर ने अपने हुकुम के रूप में दी अभी चोड़ी करना में नहीं था अभी जूट बोलने में नहीं था अभी पुईत्र मानने में नहीं था अभी परमेश्वर का नाम वेरतना लें ये सब अभी ये इस्राइली जब निकले है तब परमेश्वन ने दस हुकुम दिये अभी तक वाचा थी व्यवस्था नहीं थी अभी तक कानून लागू नहीं हुआ था एक दो चीजों को छोड़के लेकिन उसके बावजूद परमेश्वन ने एक विवेक दिया था जिसके हबकुक की पुष्टक पुराने नियम में हबकुक की पुष्टक विन्य भाई निकाले आए हबकुक की पुष्टक जल्दी से उत्पती से चलते जाएगा तो मिल जाएगा दूसरा अध्याय और उसकी पंद्रवी आएथ हबकुक चैप्टर टू एन वर्स नमबर फिफ्टी कौन पढ़ेगा जल्दी से हाई उस पर हाई उस पर जो अपने पडोसी को मदीरा पिलाता मदीरा पिलाता और उसमें विश मिला करके यानि उसको और गाढ़ा बना करके और उसको मतवाला बना करके और उसको नशे में करता है जी हाई उस पर ठीक उसमें विश मिला कर उसको मतवाला कर देता है और उसको नंगा देखे कि उसको नंगा देखे कि उसको नंगा देख शाना और परमेश्वर नहीं चाहता है कि जो आपका विवेख है विवेख जो है वो आपको भले और बुरे का ज्यान कराता है क्या तिस सही है क्या गलत है कौन आपकी सिस्टर है कौन आपके ब्रदर है कौन आपकी मदर है कौन आपके फादर है इसमें एक भेद बताता है मगर यहां ऐसा लगता है कि हाम जो नू का छोटा बेटा था क्या हुआ क्या नहीं हुआ बाइबल ने इसका डिटेल नहीं दिया नू अपने तंबू में नंगा हो गया कनान के पिता हाम ने अपने पिता को नंगा देखा और बाहर आकर अपने दोनों भाईयों को बतला दिया बजाए इसके कि अपने फादर के नंगेपन को ढ़ाग दे हाम एक्सपोजड इट और दूसरी रहीं में लिखा है कि दोनों भाईयों ने कपड़ा ले करके हाम के समान न देखे कई बार जो आपको करना है वो आप नहीं करते और जो नहीं करना है वही कर देते और ऐसा नहीं था कि अगर दोनों भाई को मालूम था कि फादर को पापा को नंगा नहीं देखना है तो हाम को नहीं पता था और एक और बात थी नू अपने तंबू में इस पोजिशन में था हम के तंबू में नहीं था वाट वाट वाज हम डूइंग इन दे टेंट आफ इस फादर आप पिता के तंबू में क्या करने है आपको अपने तंबू में होना है जो भी हुआ मामला अच्छा नहीं था अब फिर से ध्यान से देखिएगा नू बाबा दाक बदू पी के मतवाले हो गए अपने तंबू में गलत पोजिशन में इनका छोटा बेटा हाम आता है अपने पापा को नंगा देखता है बजाए कुछ करने के इसले की हरकत किसी बात को छीपाने किसी बात और पता और पता अच्छा लग रहा और जैसा मैंने कहा कि अगर इन दोनों भाईयों ने कपड़ा लेकर के पीछे की तरफ जा करके अपने फादर को ढाका तो ये निश्चित था कि ये हम को भी मालूम था कि करना यही है हम को मालूम था कि ये गलत है जो उसने किया दोनों भाईयों ने अपने फादर को नंगा नहीं देखा जा कि उसको ढापा अब आ गया यह तब शेव और ये पेद दोनों ने कपड़ा लेकर अपने कंधों पर रखा और पीछे की और उल्टा चलकर अपने पिता के नंगे तन को धाप दिया और वे अपना मुख पीछे किये हुए थे इसलिए उन्होंने अपने पिता को नंगा न देखा देट मींज उस वक्त इतना नियम तो बन चुका था कि किसी को नंगा नहीं देखना क्योंकि नंगा पन पाप से जुड़ा हुआ था आपको याद होगा बागया दन में जब उन्होंने फल खाया तो वो नंगे हो गए जब नू का नशा उतर गया तब उसने जान लिया कि उसके छोटे पुत्र ने उससे क्या किया है अब हम छोटे पुत्र का नाम लगाएंगे यहाँ पे जब नू का नशा उतर गया तब उसने जान लिया कि उसके छोटे पुत्र जोर से बोल दियेगा उसके छोटे पुत्र हाम ने नू बाबा ने अपना मुग खोला, श्राप देना शुरू किया, एक मिनट, फिर से मेरे साथ रहीएगा, नू का नशा उतर गया, उसने जान लिया कि उसके छोटे पुत्र हाम ने उसके साथ क्या किया, अब नू बाबा श्राप देना चाहा रहे है, तो श्राप किसको मिलना चाहिए, सीजी सी बाब है, सीजी सी बाब है, श्राप किसको मिलना चाहिए, हाम को, आईए पढ़ते हैं, जब नू का नशा उतर गया, तब उसने जा लिया कि उसके छोटे पुत्रे उसने क्या क्या, इसलिए उसने कहा, कनान शापित हो, कनान कौन था, कनान ने देखा था क्या, कनान उसका पोता था ना, कनान ने, ऐसा तो ने लिखा कि कनान ने अपने दादा को, नंगा देखा ऐसा लिखा क्या, हाम ने देखा था, तो हाम क्यों ने इश्रापित हो रहा है, हाम का नाम आना चाहिए था ना, फिर से सुनिए इसको, जब नू का नशा उतर गया तब उसने जान लिया कि उसके छोटे पुत्र याने हम ने उससे क्या किया है इसलिए उसने कहा कनान शापित हो एक बार फिर से आईएगा आप लोग जल्दी से आईए यह आप लोग को समझना पड़ेगा यह बहुत इंट्रस्टिंग एक खटना है यह अपने पिता को नंगा देखा अपने दोनों भाईयों को बताया दोनों भाईयों ने उल्टा चल करके कपड़ा ले करके अपने पापा का नंगापन ढाप दिया जब नू का नशा उतर गया तो इन्हों ने जान लिया कि उसके छोटे पुत्रे हाम ने उनके साथ क्या किया इन्होंने अपना मुझ खोला और कनान को श्राप देने लगे हाम गायब हो गए उसमें एक प्रेट आप इदर पीछ आईगा और पीछ आईगा श्राप कनान को मिल रहा हाम गायब हो गए At the other hand दूसरी तरफ सुनिएगा कनान शापितु अपने भाई बंधों का दास हो फिर उसने कहा शेम का परमेश्वर धन्य है शेम का परमेश्वर धन्य है और आगे क्या लिखा है कनान शेम का दास हो परमेश्वर ये पेद के वंच को बढ़ाए आप देखिए आशीश इन दोनों को मिल रही है श्राप इसको मिल रहा है आशीश इनके बच्चों को नहीं मिल रही है आशीश डारेक्ट इनको मिल रही है मगर जब श्राब देने की बात आई तो ये गाइब हो गए सारा कांड करके बैठे है ये और फस रहे हैं उनके बेटे कनान कनान ने क्या किया था कनान का कहे कोई जिकर नहीं है कि कनान तेंक यू आप लोग बैगी नू का नशा उतर गया आप आप फूश में थे आपने ये भी जान दिया कि आपके फिर से पड़ते हैं आई जब नू का नशा उतर गया तब उसने जान लिया कि उसके छोटे पूटर ने उससे क्या क्या कई जीजे कि नशा उतर गया तो नका सम्झे में नहीं आया हुँ आप तू नशाय उत्रगा आप क्यों इसको आप हाम मुश फोड़ दीए यह पेट को और बशेम को खुब आशीष दे रहे आप करनान को आप शरत पर शरब दिये जा रहे आज तक वोड़ा चल रहा बाइद हुई आप शरत दिा जण रहे है हो क्या राई है हाम का जिकर नहीं है उसके अंदर नामी नहीं आया हाम का एक बार भी सब जैसे भी ने कहा सारा क्रिया करम हाम करके बैठे और श्राब पा रहे है कोई बोलेगा मेरे साथ प्रेश दो रोड मैंने भी क्या बोला तब परमेश्वर ने नू और उसके पुत्रों को आशीश दी ये जो चादर है ये जो सौल है ये आशीश को रेप्रेजेंट कर रही आशीश को कहा गए हमारे हाम इदर आईए तब परमेश्वर ने नू और उसके पुत्रों को इनके पुत्रों को आशीश नही दी मैं बार-बार कर रहा हूँ आशीश बहुत परसनल है बहुत व्यक्तिकत है इस चक्कर महमत रहेगा कि आप पास्टर है तो आपका बेटा भी पास्टर होगा आपका बेटा भी आज़ी कुछ नहीं परमेश्वर ने कहा मेरे दास अयूप को देखा है तुमने मेरे दास दाउद को देखा है तुमने उसने नाम लिया दाउद के बेटे का नाम ने लिया अयूप के बेटे का नाम ने लिया बी वेरी केरफुल गाड वांस तो टॉक तु यू इंडिविज्वली व्यक्तिकत रूप से बात करना चाहता है नू को और उसके पुत्रों को आशीश दी अब फिर वापस आते हैं नू का नशा उतर गया है उसने जान लिया कि उसके छोटे पुत्रे ने क्या किया है इसलिए वो अपना मुझ खोल के कहने लगा कनान शापी तो जानते क्यों क्योंकि परमेश्वर की आशीश थी हम को वो श्राप नहीं दे सकता था क्योंकि परमेश्वर ने अपनी आशीश से प्रोटेक्ट करके रखा था उसको कनान प्रोटेक्टेड नहीं था हम प्रोटेक्टेड था नू को मालूम था मैं कितना भी श्राप दूंगा हम पर एक श्राप नहीं लगेगा because God has already blessed my son's hallelujah प्रभू का धन्यवाद कीजिए कि आपका खुदावद आपको protect करता है देने दीजिए लोग को श्राप जितना श्राप दुनिया को देना है जितना कर्श करना है दुनिया कर सकती है जितनी उल्टी सीधी बात आपके बारे में कहती है दुनिया कहने दीजिए make sure that you are blessed by God Almighty तालिया बजा के प्रभू का धन्यवाद की जब सुप्रीम कोर्ट ने आपको रिहा कर दिया है तो डिश्टिक कोर्ट आपको उसी सजा नहीं दे सकता है खुदावन ने नू और उसके बेटों को आशीश दी थी दीजिये जितना कर्श करना लगे गए दी नू ने कहा शब्द बेकार करने से फाइदा क्या खाम को किनारे कर एक बात बता दे जिसको परमेशवर ने आशीश दी है आप उसको डबल ब्लेसिंग दे सकते है मगर कर्स नहीं दे सकते है श्राप नहीं दे सकते है मैं आपसे यही आजनी वेदन कर रहा हूँ परमेशवर के सारे हत्यार पान लो अपने आपको पूरी तरीके से उसके लहू से कवर कर लो दुनिया दे जितनी गाली देना है दुनिया को कहने दीजे जो कहना है दुनिया को बोलने दीजे जितना तो आर हई मर जाई हई मर जाई हई हो जाई हो जाई तो आर गरदन पीछे घुम जाई तो आज चोटी कर जाई जोन कहना है कहो हमार कुछुनाई हुई हमार कुछुनाई हुई I am blessed by God Almighty Thank you एक बरस दोर दालतालिया बजाके प्रभू का धन्यवाद तो हम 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 क्या हम क्या हम हम क्या हम हम क्या हम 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 जो ऐसा क्या हम मेरे अभी शिफ्ट को मत छूना दंड देना होगा मैं दूंगा अगर मैंने आशीजती है अगर मैंने किसी को दस रुपय दिया आप को रोते छिनने वाले लेना होगा हम लेंगे वापस ना, आप कौन होगा, अरे इसे यह रखा हुआ है यह आप काम नहीं क्या है, हम चीन लेते हैं, कही बार हम जो हमारे भाईया लोग काम करते हैं, कही बार पैसे देते हैं, उसका काम नहीं हुआ, तो कोई तीसरा के चीन, आप भाईया काम नहीं क कहता है मेरे अभी शिक्त को मच हो और आपको आप पढ़िएगा इस्राइलियों से कहा इस्राइलियों को वो दंड देता था मगर किसी को उन पर चढ़ने नहीं दिया उसे शत्रू को चढ़ने जब परमेश्वर वो बोल रहा था यह हुआ मेरा प्रोटेक्शन और रसे बिना परमेशर के वचन के बिना उसके लहू के दुनिया में आप तो बन रहे हैं खच-कच-कच-काट दिये जाएगे भीडिये बाहर पड़े हुए परिस्तितिया बाहर पड़ी हुई है गरीबी पड़ी हुई है बीमारी पड़ी हुई है रिष्टे खांदान सब पड़े हुए है आपको बरबात करने के लिए अपने आपको सर से लेकर के पाउं तक उसके लहू की आड में छीपा करके रखे प्रभू तेरा protection चाहिए blessing तो हम blessing तो आपने दिया है लेकिन वो blessing किस काम की अगर आपकी सुरक्षा ना मिले अगर आपकी blessing मिल जायेगी हम सुरक्षित रहेंगे और उस blessing को हम enjoy करेंगे अपनी आखों को बंद कीजिएगा थोड़ी दिर के लिए उसे सुरक्षा मांगिएगा प्रभू ये शरीर, ये आत्मा, ये प्राण बगएर तेरी सुरक्षा के नहीं चल सकता I need your protection हमारी रक्षा करना खुदावन लोगों ने तो क्या क्या कहा हमें कैसा कैसा कर्ज किया लेकिन प्रभू जी अगर आप हमारे साथ है Thank you Jesus प्रभू जाओगे कुनाहो की वादी में चलना अदं से ही होता रहा है ये इंसाथ खुदा को बुलाकर अदं से ही होता रहा है मगर ये खुलाक की बाते क्या तुम बिटा पाओगे बबून के राद लगाकर क्या कोई खल पाओगे शहालो की दॉला लगाओ दिलोजा से तन को सजादो शहालो की दॉला लगाओ लिलोजा से तन को सजादो मिनारे इलम की बढ़ाकर दिने आस्मा तक उठादो मगर जिन्दगी के दो लम्हे या तुम बढ़ा पाओगे बभूल के बाद लगाकर क्या कोई फल पाओगे क्या कोई पल पाओगे क्या कोई पल पाओगे नू जैसे आद्वी नू बबाबा प्रोटेक्टेड़ यह जब आपके पास दसजार रुपया हाथ में था तो लोग चीन लेंगे मार देंगे काट देंगे लेया के बैंक में जबा कर देंगे चीनो नहीं नहीं चीनलो हाई यह नहीं मेरे पास वो तो बैंक में सूरग्चित हो गया हाई में कहने दीजे लोग को यह कर देंगे वो कर देंगे इसा जादू जादू काला जादू, पीला जादू, निला जादू, जोनो कलर का जादू, बल्के हमको भी दो चाटो जादू दिखाई दो दिखा जाए कैसा, I am covered by the blood of Jesus Christ. आप सोचिए मित्रो, मैं जहाद में जाता हूँ, हवाई जाता हूँ, कितने लोग को मुका मिलता है, और भी ऐसे हवाई जादू, बड़े बड़े, बिदेज, मैं जहाद में चड़ता हूँगा, तो कौँछी की दुआ करता हूँगा, कि खुब उपर नीचे होता रहे, नी सब दुआ करता हूँ, मैं सारी दुआ यही करता हूँ प्रभू, सुरक्षित पहुचा जाए, यह जहाद जितना अच्छा हो, सोने का नहीं चांदी का नहीं किसी का हो, सुरक्षित अगर नहीं पहुंच रहे, अरे सोने का जहाद भाट गया, अरे भया, लकडिये का मित्रों आप पर्वेशर की सुरक्षा को मामोली मत समझें उपर अपनों को प्रुट करना चाहता कि इसलिए उसमे अपना नाम लिया नाम लिया है आपका मेरा दास अयूग मेरा दास दाऊ मेरी भेड़े मेरी आवाज पहचालती है। आपको खत्रे से निकाल करके वो सुरक्षित जगा पर लेके आना चाहता है। जो भीड भटक गई ती, क्या प्रॉब्लम थी भीड की रहती वहां पर सुरक्षित नहीं थी। उसको सुरक्षा चाहिए थी। निकाल करके लेका है। आज खुदावन्द ने आपको ना जाने कहां कहां से निकाल करके यहां पहुँचाया है जमते कहां सुरक्षा में पहुचाया है अपने वचन की सुरक्षा में पहुचाया है अपने लहू की सुरक्षा में पहुचाया हर समय उसका धन्यवाद कीजेगा उसकी सुरक्षा के लिए धन्यवाद ही जेगा अब हमारे प्रभी ये शुमसी की सुरक्षा उसका प्यार उसका नुग्रव हम सभों के साथ उसके आने तक बना रहे हैं आमीन प्रेज दे लॉड